Hello friends, good morning and जय हिंद। तो फ्रेंड्स, हम कर रहे हैं टीजीटी एसएसटी की तैयारी और इसमें हम कर रहे हैं अब हिस्ट्री के क्वेश्चन। पहले वीडियो में हम कर चुके हैं 250 क्वेश्चन ज्योग्राफी के, अब हम कर चुके हैं 50 क्वेश्चन। ये सेकंड वीडियो है हिस्ट्री की। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो आप चैनल को अगर आपको पसंद आता है तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हो। तो without any delay start this video. तो पहला क्वेश्चन है, कोलकाता में धर्म सभा की स्थापना किसने की थी? तो इनका नाम था गोपी मोहन देव। और कोलकाता जो कि एक मेट्रो सिटी है, ठीक है फ्रेंड्स, पश्चिम बंगाल की राजधानी है। विंस्टन चर्चिल द्वारा घोषित कौन सा घोषणा पत्र भारत पर लागू नहीं किया गया? तो अटलांटिक घोषणा पत्र, ये सही आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन समुद्री बंदरगाह मुजीरस किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो ये केरल में है और केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है फ्रेंड्स, ये आपको ध्यान रखना है। और केरल में ही आपको पता है कि केरल में सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है वो रबड़ का होता है, रबड़ का, और मसालों के लिए भी फेमस है। और 1498 में 1498 में वास्को डी गामा यहीं पे आया था कालीकट बंदरगाह पर। किस देश ने 1914 में जापानी स्टीमर कोमागाटा मारू के प्रवेश के लिए मना कर दिया? तो कनाडा था और कनाडा की कैपिटल है ओटावा, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में ये आता है। भारतीय दंड संहिता 1860 में लॉर्ड मैकाले द्वारा प्रारू, प्रारूपित संहिता का संशोधित संस्करण है। इनमें से किन देशों की दंड संहिता उसी प्रारूप पर आधारित है? तो A B C, Singapore, Brunei और श्रीलंका सही आंसर है, Singapore, Brunei and Sri Lanka. Next question है, वाइसराय की कार्यकारिणी परिषद में नियुक्त होने वाले पहले भारतीय थे? तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। चौरी चौरा घटना कब हुई थी? तो ये पाँच फरवरी 1922 को हुई थी और इसके बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। तो इसमें हुआ यह था कि कुछ भारतीय क्रांतिकारियों ने चौरी चौरा नामक स्थान पर जो पुलिस चौकी थी, गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है ये चौरी चौरा यूपी में, उसको आग के हवाले कर दिया था, क्योंकि इससे पिछले दिन चार या तीन फरवरी को ब्रिटिशों ने भारतीय क्रांतिकारियों को पकड़कर जेल में डाल दिया था। तो उसके विरोध में शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण डैश के ब्राह्मण के ब्राह्मण मूल पाठ हैं। तो यजुर्वेद के, तो चार ये वेद हैं, सबसे पुराना वेद ऋग्वेद है, ऋग्वेद है, ठीक है फ्रेंड्स। सामवेद में आपके सामवेद, अथर्ववेद जिसमें जादू टोने के बारे में है, ऋग्वेद जिसमें श्लोक है ऋषि मुनियों के, ठीक है, सामवेद जिसको संगीत का वेद भी कहा जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स। 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया जाता है मुस्लिम लीग द्वारा, ठीक है, डायरेक्ट, ठीक है, प्रत्यक्ष कार्यवाही डायरेक्ट एक्शन डे के रूप में मनाते हैं मुस्लिम लीग। मोहम्मद अली जिन्ना इसके हेड थे। वह कौन सा स्थान है जहां अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई? तो रंगून, जो कि म्यांमार की कैपिटल है रंगून, ठीक है फ्रेंड्स।
नहीं, रंगून पुराना, हाँ रंगून वहीं पे ही है म्यांमार में, ठीक है। और नाइपेतेई वहाँ की वर्तमान में कैपिटल है। सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या है? नमक कर के विरुद्ध। किसके विरुद्ध? नमक कर के विरुद्ध। सविनय अवज्ञा, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, जो कि 1930 में स्टार्ट हुआ था और 1934 में ख़त्म हुआ था। अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग पूर्वी प्रांत की राजधानी थी, तो तोशली यहाँ की राजधानी थी। कलिंग उड़ीसा का पुराना पुराना नाम है। निम्नलिखित में से कौन अवध के कृषक आंदोलन का नेता था? तो बाबा रामचंद्र, ठीक है। अवध किसको कहा जाता है फ्रेंड्स? लखनऊ को, ठीक है। वर्तमान में लखनऊ जो है, लखनऊ प्रांत को अवध कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसको लोकनायक के रूप में जाना जाता है? तो जयप्रकाश नारायण लोकनायक के रूप में जाने जाते हैं, ये ध्यान रखना आपको। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता विद्रोह में भाग लेने वाली प्रथम महिला स्वतंत्रता सेनानी थी बेगम हजरत महल, ठीक है। तो बेगम हजरत महल ये प्रथम महिला स्वतंत्रता से, सेनानी थी और शायद ये लखनऊ से या कहीं से, कहाँ से इन्होंने अपना जो था अपना कमान संभाली थी इन्होंने, तो ये ध्यान रखना है। सरोजनी नायडू वह महिला थी जो सविनय अवज्ञा आंदोलन में अट्ठा जब 78 फॉलोवर थे उनके साथ, महात्मा गांधी जी के साथ पदयात्रा पे, तो अहमदाबाद से साबरमती से दांडी के लिए, तो उसमें सरोजनी नायडू अकेली महिला थी 78 फॉलोअर्स में उनके। गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया? तो 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट, ठीक है। और फिर इन्होंने नारा दिया था गांधी जी ने, do और डाई, करो और मरो का। गदर क्रांति आरंभ होने का सबसे प्रमुख कारण क्या था? तो कामागाटारू घटना, ठीक है, कामा गाटार गाटा मारू घटना, उसी के बाद गदर क्रांति, ठीक है, गदर क्रांति गई, ठीक है। और गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल ने करी थी, ध्यान रखना आपको। सिंचाई के लिए 16 मील लंबी झी, चोल झील का निर्माण इसमें से किस चोल शासक ने करवाया? तो राजेंद्र प्रथम ने कराया था। फ्रेंड्स ये बात आपको ध्यान रखनी है, राजेंद्र प्रथम ने कराया है। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, इनमें से किसने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना करी? तो बदायूनी ने, बदायूनी इसने अबुल फजल, ठीक है, तो बदायूनी ने अकबर की धार्मिक नीति की, कि धार्मिक नीति अकबर की क्या थी? सहिष्णुता की, ठीक है। और दीन इलाही धर्म की इसने स्थापना करी थी, जिसमें सभी धर्मों की अच्छी अच्छी बातें रखी गई थी। शायद ये 1670 के आसपास करी थी उसने, ठीक है। और अकबर का टाइम पीरियड 1656 से लेके, हाँ, सोलह सौ, अकबर का जो टाइम पीरियड है, बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का अकबर, तो जो बाबर का टाइम पीरियड था 1530 से पंद्रह सौ, पंद्रह सौ छब्बीस से तीस, फिर छप्पन और छप्पन से सोलह सौ पाँच तक, ठीक है, 1526 से लेके सोलह पाँच तक अकबर का टाइम पीरियड था। मनुष्य जीवन का सर्वोत्तम ध्येय है कैवल्य, किसका अर्थ है? कैवल्य जिसका अर्थ है इच्छाओं पर विजय प्राप्त करने को कैवल्य कहते हैं, ठीक है।
इनमें से किसने भूमि मापांकन की व्यवस्था प्रारंभ करी? तो शेरशाह सूरी ने, जो सूर्यवंश का था, ठीक है। और भारत में शेरशाह सूरी वंश बहुत ही छोटे पीरियड के लिए रहा था, तो इसने भूमि मापांकन की व्यवस्था शुरू करी थी। थॉमस रो मुगल सम्राट जहांगीर से किस किले में मिला था? तो अजमेर के किले में, तो आपको ध्यान रखनी है ये थॉमस रो। ऐतिहासिक विक्टोरिया पार्क, जिसे अब जंग आज़ादी पार्क का नाम दिया गया है, कहाँ स्थित है? तो मेरठ में, मेरठ में स्थित है ये। और मेरठ यूपी का एक सिटी है, यूपी की उत्तर प्रदेश की, दिल्ली एनसीआर में पड़ता है मेरठ। नागार्जुन कौन थे? तो एक बौद्ध दार्शनिक थे नागार्जुन। इनमें से कौन सा मुगल सम्राट अनपढ़ था? तो अकबर अनपढ़ था, लेकिन सबसे सफल शासक भारतीय इतिहास में से माना जाता है, खास करके मुगल काल के, ठीक है। भारतीय राज्य की कौन सी मुख्यमंत्री अपनी विरोधी पार्टी के अध्यक्ष से विवाहित थी? तो सुचेता कृपलानी। थोड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि अपने अपोजिशन पार्टी के ही अध्यक्ष से यह विवाहित थी सुचेता कृपलानी। ब्रिटिश शासन को भारत से उखाड़ फेंकने के लिए इनमें से किसने फ्रांसीसियों की मदद करी? तो टीपू सुल्तान ने करी थी फ्रेंड्स। वृत्त सांची स्तूप किस काल में, और टीपू सुल्तान को मैसूर ए शेर मैसूर भी कहा जाता है। मैसूर आपके कर्नाटक में पड़ता है और मैसूर का जो जो राजमहल है वो बहुत ही फेमस है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट में वो नाम स्थान प्राप्त है उसको। वृहद सांची स्तूप किस काल से संबंधित है? तो मौर्य काल से। जिस दिन भगत सिंह को फांसी दी गई वह शहीद दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष का मनाया जाता है, तो 23 मार्च को, ठीक है। 1931 को इनको फांसी दी गई थी। निम्न में से कौन सा इतिहास, और बहुत छोटी उम्र, लग, लगभग 21 22 23 साल की उम्र में इनको फांसी की सजा हो गई थी। निम्न में से कौन इतिहास के जनक के तौर पर जाने जाते हैं? तो हेरोडोटस को फादर ऑफ हिस्ट्री कहते हैं, हिस्ट्री के पिता हेरोडोटस। अलीगढ़ आंदोलन किसने चलाया? तो सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ आंदोलन चलाया था, ये बात आपको ध्यान रखनी है। किस वर्ष हुगली के तट पर देशों का पहला अंग्रेजी कारखाना स्थापित किया गया? तो सोलह सौ इक्यावन में फ्रेंड्स हुगली के तट पर देश का पहला अंग्रेजी कारखाना स्थापित किया गया था। किनके बीच सालाबाई की संधि पर हस्ताक्षर हुए थे? तो मराठा साम्राज्य और ब्रिटिश इंडिया कंपनी के बीच सालाबाई की संधि पर हस्ताक्षर हुए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट, ध्यान रखना आपको, एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष थी। भारत के आखिरी ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन थे। और अंतिम, भारत के अंतिम जो थे सी राजा गोपालाचारी जो कि भारतीय थे। निम्न में से कौन सत्यमेव जयते का स्रोत है? तो मुंडको उपनिषद, मुंडको उपनिषद है ये। निम्न में से दिए गए वाक्य में रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द चुनिए। स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी ने कई बार आमरण अनशन करा था, तो अनशन, अहिंसा, सत्याग्रह, ठीक है, और सविनय अवज्ञा, ये सारे के सारे गांधी जी के क्या थे? हथियार थे। और हम कह सकते हैं कि उनकी राजनीतिक विचारधारा, ठीक है, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के पार्ट थे वो। श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म के हैं? तो जैन मत के हैं श्वेतांबर और दिगंबर। श्वेत वस्त्र धारण करने वाले को कहा जाता है श्वेतांबर, और दिगंबर जो एक भी वस्त्र, जो बिल्कुल भी वस्त्र धारण नहीं करते और नग्न रहते हैं, उनको दिगंबर कहा जाता है। तो ये आपके जैन धर्म में है और महावीर जैन ने इनकी स्थापना करी थी और द इनके बाईस तीर्थंकर हुए थे। पहले ऋषभ देव थे और अंतिम वाले, ठीक है, अंतिम वाले तुम्हारे महावीर, नहीं पहले ऋषभ देव, हाँ सबसे पहले ऋषभ देव थे। और निम्न में से कौन से भारतीय नेपोलियन किससे माना जाता है? तो समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने बहुत बड़े बहुत ही आ, सारे युद्धों में जीत प्राप्त करी थी। और नेपोलियन तो वैसे फ्रांस से थे। नेपोलियन का जो टाइम पीरियड है 1799 से और 1815 का टाइम पीरियड है इनका। पानीपत का तृतीय युद्ध किनके बीच लड़ा गया? तो अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य हुआ था 1761 में फ्रेंड्स, ठीक है। पहला वाला पानीपत का युद्ध 1526 में हुआ था, ठीक है, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। द्वितीय हुआ था पंद्रह में अकबर, ठीक है, अकबर की तरफ से उसका जो सेनापति था और हेमू के बीच में शायद हुआ था अकबर और हाँ किसी के बीच में मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा। तीसरा वाला ये वाला था। आर्यभट्ट का था एक प्रसिद्ध खगोलवेत्ता, आर्यभट्ट एक खगोलवेत्ता थे आर्यभट्ट। भारत का राष्ट्रगान जनगण जन गण मन, ठीक है, नेशनल एंथम इंडिया का ये रचना है रविंद्रनाथ टैगोर की। मगध साम्राज्य का अंतिम शासक कालाशोक था, कालाशोक मगध साम्राज्य का अंतिम शासक, ध्यान रखना हमें। सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया? तो अशोक ने बहुत सारे स्तूपों का निर्माण कराया था। स्तूप पत्थर की एक शिला होती थी जिसके अंदर आ, जिसके अंदर बौद्ध धर्म के जो गुरु होते थे या जो बौद्ध बौद्धिस्ट जो जो भी लोग होते थे, जैसे तुम्हारे गौतम बुद्ध थे, तो उन लोगों से संबंधित, उनके शरीर से संबंधित, उनके बाल हो गए, नाखून हो गए, उनको रखा जाता था स्तूप में। और सबसे बड़ा स्तूप है सांची का स्तूप, जहाँ पे गौतम बुद्ध से संबंधित वस्तुओं को और रखा गया है। सुविख्यात सूर्य मंदिर किस स्थान पर है? तो कोणार्क में है ये, कोणार्क में है, ठीक है, कंबोडिया में है ये कोणार्क। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? तो पार्श्वनाथ, तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ। हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? कन्नौज। कन्नौज हर्षवर्धन की राजधानी थी फ्रेंड्स, याद रखना हमें। आइए कुछ ही क्वेश्चन रह गए हैं। बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में इन्होंने अपना पहले उपदेश दिया था। बोध गया में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। कुशीनगर में इन्होंने निर्वाण प्राप्त करा था, है ना। तो ये बातें हमें ध्यान रखनी है। मतलब इनकी मृत्यु हुई थी, बोध गया में ज्ञान प्राप्त हुआ, सारनाथ में प्रथम, लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था।
वह ये तो चार ये मुख्य स्थान है जो बुद्ध से संबंधित है। वह इतालवी यात्री जिसने आ, में विजयनगर साम्राज्य का अंतिम प्रशंसात्मक विवरण वर्णन किया तो निकोलो कोंटी था। विजयनगर साम्राज्य जो कि कर्नाटक में था तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का ने इसकी स्थापना करी थी। और कृष्णदेव राय इसके सबसे चर्चित और सफल शासक थे विजयनगर के। स्वतंत्रता के बाद रियासतों के एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? तो फ्रेंड्स आप सब बता सकते हो, सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके सही आंसर हैं, जिन्होंने लगभग पाँच सौ छप्पन के आसपास रियासतें थी उनका एकीकरण करा था, जिसमें मुख्य रियासतें थी तुम्हारी, एक रियासत थी हैदराबाद रियासत, एक थी जूनागढ़ गुजरात में, हैदराबाद आंध्र प्रदेश की थी, और एक थी आपकी गुजरात की रियासत थी, और एक आपकी जम्मू कश्मीर रियासत थी, ठीक है, और एक और रियासत थी। तो इसमें इन, इनको उन्होंने भारतीय गणसंघ में, भारतीय गणतंत्र में मिलाया था कि इसके बल पर साम दाम दंड भेद की नीति अपनाकर, और इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इकतीस अक्टूबर को इनका जन्मदिन आता है। महात्मा गांधी भारत के राष्ट्रपिता, बाबू राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति, और जवाहरलाल नेहरू प्रथम प्रधानमंत्री, और सत्रह वर्ष तक ये प्रधानमंत्री रहे थे 1947 से लेके और 65 तक, इतने लंबे समय तक। तो हमारे हो चुके हैं हंड्रेड क्वेश्चन, फिर अगले क्वेश्चन को करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो जय हिंद फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ जो तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट एग्ज़ाम की। जय हिंद फ्रेंड्स।